स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है हमारे पास और यूनिट है आपकी सिक्स्थ optics, ठीक है ना। ट्वेल्थ क्लास की जो physics है, haryana board में कौन कौन से क्वेश्चंस जो आते हैं और कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। तो जो स्टूडेंट्स पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें पहला जो टॉपिक है रिफ्लेक्शन, ध्यान से सुनना। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं, सर आपने तो सारे ही टॉपिक लिख दिए। यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करूँगा कि कौन से टॉपिक में से क्या करना है, ठीक है ना। तो जैसे रिफ्लेक्शन है, डेफिनेशन कर लेना इसकी, ठीक है, कि रिफ्लेक्शन होता है क्या, इसके लॉज हैं, जैसे angle of incidence is equal to angle of reflection, इस टाइप से। उसके बाद रिफ्रैक्शन है, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन के अंदर भी आपको डेफिनेशन करनी है, ढंग से डेफिनेशन करने वाला। स्नेल्स लॉ है वो क्या है, वो देख लेना एक बार। उसके बाद टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, तो इसके एप्लीकेशंस आती हैं। जैसे क्वेश्चन आता है मिरेज इज ए ड्यू टू, जो मिरेज होता है वो किसकी वजह से होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कर लेना। इसके अंदर और टॉपिक्स हैं, जैसे क्रिटिकल एंगल क्या होता है, ठीक है, तो क्रिटिकल एंगल के बारे में पढ़ लेना। क्रिटिकल एंगल और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रिलेशन क्या है वो पढ़ लेना आप टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के अंदर। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। उसके बाद आता भी apparent depth and real depth of tank. तो टैंक के जो अपेरेंट डेप्थ है और रियल डेप्थ है उसके बारे में न्यूमेरिकल आता है कि जैसे मान लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो किसके इक्वल होता है, ये होता है आपका जैसे जो रियल डेप्थ है, real depth divide by apparent depth, ठीक है ना। तो real depth divide by apparent depth, तो इस फॉर्मूला के ऊपर क्या आता है, न्यूमेरिकल आता है, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। उसके बाद है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है तो उसके बारे में पढ़ लेना। जैसे वाटर का कितना है, 1.33 है, ग्लास का 1.5 के समथिंग है, अलग अलग ग्लास का अलग अलग होता है। जैसे फ्लिंट ग्लास है उसका अलग है, क्राउन ग्लास है उसका अलग है, एयर के लिए वन रहता है। उसके बाद है भाई लेंस फार्मूला। तो लेंस फार्मूला जैसे ए बी इनिशियो मेथड से है ना, वो लेंस फार्मूला आपको करना है, ठीक है। तो लेंस फार्मूला कर लेना ढंग से, उसका जो लास्ट वाला रिजल्ट है वो सभी को याद होना चाहिए। कई बार इस रिजल्ट से न्यूमेरिकल भी आ जाता है, ठीक है, इस रिजल्ट से जो है न्यूमेरिकल भी आ जाता है कई बार। तो ये जो रिजल्ट है इस रिजल्ट से न्यूमेरिकल आ जाता है, तो आप देख लेना एक बार। तो ये फॉर्मूला सभी को याद होना चाहिए और डेरिवेशन भी कर लेना, ठीक है, हालांकि कभी आया नहीं है फिर भी कर लेना। प्रिज्म फार्मूला, तो प्रिज्म फार्मूला जो है प्रूव करना तो नहीं आता, बट लास्ट का जो रिजल्ट है वो ज़रूर आएगा, ठीक है। तो प्रिज्म फार्मूला के अंदर जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है that is equal to sine A plus delta M divide by two और divide by sine A by two, ठीक है। ये फॉर्मूला है, ये क्वेश्चन आया था कि ये प्रिज्म फार्मूला कौन सा है, सिलेक्ट करना है, तो इसमें ये आ जाएगा।
उसके बाद डिस्पर्सन ऑफ लाइट सिर्फ डेफिनेशन कर लेना, और ठीक है ना कि वाइट कलर का जो है सात कलरों में बटना प्रिज्म के माध्यम से। स्कैटरिंग ऑफ लाइट, तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो है डेफिनेशन करनी है, किस कलर की स्कैटरिंग ज़्यादा होती है किसकी कम होती है वो करना है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, relation between wavelength and refractive index. तो वेवलेंथ जो होती है भाई और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसका रिलेशन क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। क्या है दोनों, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो जाएगा। Relation between wavelength and velocity, तो वेलोसिटी और वेवलेंथ में क्या रिलेशन है, तो जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है उसकी वेलोसिटी भी ज़्यादा होगी, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि विबग्योर में किस कलर की वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होती है, तो रेड कलर की सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, और सबसे कम वायलेट की होती है क्योंकि उसकी वेवलेंथ सबसे कम है भाई, ठीक है ना। तो ये रिलेशन कर लेना। उसके बाद आता है सिंपल माइक्रोस्कोप, ठीक है, पाँच नंबर में आर्टिकल आ सकते हैं। तो सिंपल माइक्रोस्कोप इतना ज़्यादा कभी आया नहीं है, ठीक है, मैंने लिख दिया फिर भी छोड़ना नहीं, कर लेना। हाँ, ये दो टॉपिक जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक टॉपिक आपको मिलेगा ही मिलेगा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप या एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में एक टॉपिक आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है एग्जाम के अंदर optics में से। तो देखिए optics की जब बात करते हैं तो एक पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, एक तो आएगा रे optics में से, ठीक है, optics के दो हिस्से हैं भाई, एक तो रे optics है और दूसरी है वेव optics. तो इसमें से क्या है, एक क्वेश्चन तो रे optics में से आएगा और एक आएगा वेव optics में से। तो रे optics में से कौन सा क्वेश्चन कौन सा बनता है, जैसे मैंने कहा लेंस फॉर्मूला है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, ये बनते हैं। उसके बाद बात करते हैं वेव optics, यहाँ से वेव optics शुरू हो जाती है भाई। इंटरफेरेंस पाँच नंबर का आर्टिकल है इंटरफेरेंस, ठीक है, ये कर लेना। उसके बाद फ्रिंज विड्थ के ऊपर न्यूमेरिकल आता है, ये जो फॉर्मूला मैं लिख रहा हूँ beta is equal to lambda D upon D, ठीक है ना। कैपिटल डी तो है स्क्रीन से स्लिट की दूरी और स्मॉल डी है स्लिट के बीच की दूरी आपस में। तो इस फॉर्मूले के ऊपर न्यूमेरिकल आया है भाई बहुत बार, ठीक है। तो ये इसलिए मैंने यहाँ पर स्पेशल लिखा है फ्रिंज विड्थ का न्यूमेरिकल, इंटरफेरेंस करना है, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल करना है, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये आपको कर लेना है। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन तो इसमें से बनता है, ये जो मैंने आपको बताया। फिर देखिए Huygens principle, prove and refraction by using, prove reflection and refraction by using Huygens principle. तो ये पाँच नंबर में क्वेश्चन आ सकते हैं, दोनों कंबाइन करके आएंगे अगर आएंगे तो, या तो मान लो रिफ्लेक्शन को प्रूव करवा लेगा या रिफ्रैक्शन को प्रूव करवा लेगा और हाइगन्स प्रिंसिपल लिखना है। उसके बाद है diffraction due to a single slit, ठीक है, तो सिंगल स्लिट जो है उसकी वजह से जो डाइफ्रैक्शन होता है वो आपको करना है। Difference between interference and diffraction, तो जो ये क्वेश्चन है भाई इनमें से एक क्वेश्चन आपको वन हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ठीक है। इंटरफेरेंस है, डाइफ्रैक्शन है, हाइगन्स प्रिंसिपल है, तो ये करके चले जाना आप। तो ये था भाई आपका optics से रिलेटेड, ठीक है ना, optics से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बताया है। बाकी तो देखिए ऐसा नहीं है कि इन्हीं में से आएगा, क्या पता कहाँ से टॉपिक एग्जामिनर कैसे दे दे, लेकिन इस यूनिट से वन मार्क्स वाले क्वेश्चन बहुत सारे आएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर ज़्यादातर टॉपिक लिखे हैं, ठीक है ना, ताकि कम से कम वन मार्क्स वाले क्वेश्चन ना छूटें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ड्यूअल नेचर एंड रेडिएशन के हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करेंगे, कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। Thank you very much.